Hello traders and welcome to the studio members. Hindustan Petroleum को आज हमने सेलेक्ट कर रखा है ट्रेड करने के लिए। इसके अंदर अपनी जो पोजीशंस हमने ली है 242.05 की मार्किंग्स आप देख रहे हो, इसके जस्ट 5 पैसा ऊपर हमने इसके अंदर बाइंग कर रखा है और एक रुपये का हमारा स्टॉप लॉस है, एक रुपये से कुछ लगभग कम का है, एक रुपये टू फोर्टी वन वन जीरो का। अभी ऑर्डर बुक देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। तो ये ओवरऑल हमारा सेटअप है। एंड आज के दिन एक्सपेक्टेड तो था कि प्राइस कम से कम 245, 246 और 247, ये वाला जो आप गैप देख रहे हो ना, इसको अगर ब्रेक कर देता है, अगर ये ब्रेक करता है तो 246 और 247 तक के टारगेट्स इसके ओपन हो जा रहे थे। 246 हम यहीं तक का मान करके चलते हैं। अगर यहाँ पर भी प्राइस हमको मिल जाता है या यहाँ तक भी मूवमेंट हो जाता है प्राइस का, तो आज के दिन हम लकी होंगे। हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम आज के दिन साइडवे मूव हमको पूरी तरह से दिखा दे। हमारे यहाँ लोकल में एक कहावत है कि पूत के पैर पालने में नज़र आ जाते हैं। सेम हरकत हिंदुस्तान पेट्रोलियम कर रहा है। जब तक हमने इसके अंदर एंट्री नहीं ली थी तब तक तो ठीक था, प्राइस ने अप यहाँ से एक डाउन मूव दिखाया, 915 का लो ब्रेक किया और ये नीचे की तरफ गिर गया। अगेन प्राइस के अंदर हमने अपनी कुछ कंफर्मेशंस ली और प्राइस को क्या करना था, यहाँ से एक अप मूव दिखाना था अप साइड की तरफ। बट प्राइस ने किया क्या, जाना तो इस तरह से था, बट प्राइस पूरी तरह से हमको साइडवे मूव दिखा रहा है। कब से? जब से हमने इसके अंदर एंट्री ली है। ये देख रहे हो पूरा साइडवे मूव दिखा रहा है। हालांकि चांसेस आर वेरी लो कि प्राइस हमारा स्टॉप लॉस खा लेगा, लेकिन साइडवे होना भी एक तरह से मार्केट में फंसे रहना, ना ही प्रॉफिट होना ना ही लॉस होना, ये सबसे बड़ी एक वर्स्ट कंडीशन मेरे अपने पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे लिए होती है, क्योंकि ना तो इसमें प्रॉफिट मिलना है ना इसमें स्टॉप लॉस जाना है, बैठे हैं। ये बहुत बोरिंग सिचुएशन होती है जब प्राइस हमारा साइडवे होने के सिग्नल्स देने लगता है। कभी कभी वॉल्यूम्स अच्छी अच्छी आ रही थी, बट अचानक से क्या हुआ कि वॉल्यूम्स भी लो हो गए। यहाँ पर आप देखिए वॉल्यूम्स ठीक आए, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, बट ये देखिए ये गिर गया। प्राइस का पूरा मूवमेंट अभी साइडवे में पड़ा हुआ है। अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है ना तो कम से कम हाइस को ब्रेक करके प्राइस को अप साइड की तरफ निकलना होगा। तो ये मूव है। अभी डे टाइम फ्रेम पर ऐसी क्या कंडीशंस बन रही हैं, देखिए डे टाइम फ्रेम पर भी एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। ये कुछ हमारे सपोर्ट जोन्स हैं, सपोर्ट एरियाज हैं। अब इन सपोर्ट्स पर होना क्या चाहिए कि मार्केट को एक अप मूव, अभी जैसा हमने बताया कि अप मूव हमारा एक्सपेक्टेड है। एक तो ये जोन बना था, इसके बाद में आप यहाँ पर ये एक जोन देख रहे होगे। एक्चुअली ये जोन वगैरह क्या है कि प्राइस अपने इस जोन से गिर रहा है और इसी जोन से अप साइड की तरफ जा रहा है। आज क्या हो रहा है, जो इसका मूव है ये हमें अप साइड की तरफ के दिख रहे हैं, यहाँ से भी, यहाँ से भी और ये यहाँ से भी। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लग रहा होगा, इसको थोड़ी देर में हम एक्सप्लेन करते हैं, क्योंकि अभी जो पूरा ध्यान और पूरा फोकस हमारा इसके ऊपर है कि प्राइस हमारा किस तरह का मूव कर रहा है, बिकॉज एक तरह का जो माइंडसेट होता है ना वो डिस्टर्ब हो जाता है। वेट करते हैं, स्टॉप लॉस हमने आपको बता, अच्छा हाँ ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं यहाँ से हम लोग। एस्प्रेसो, एस्प्रेसो लॉग इन, ओके, सो ट्रेड बुक के अंदर हम लोग लॉगिन हो चुके हैं एंड यहाँ से अपनी पोजीशन बुक देखते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल हमारा इस वक्त का जो प्रॉफिट है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट चल रहा है। एंड ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। ऑर्डर बुक में आप देखिए थ्री थाउजेंड क्वान्टिटीज़ हमने यहाँ पर अपने एक्टिव किए हैं। Two forty one point two zero, okay, two forty one point two zero का स्टॉप लॉस है और two forty two point one zero पर हमने अपनी बाइंग के ऑर्डर्स लगाए हैं, सारे के सारे एग्जीक्यूटेड हैं। एंड पोजीशन बुक वापस से चार सौ पचास रुपये का प्रॉफिट, अभी नीचे की तरफ ही गिर रहा होगा मार्केट। सो यहाँ पर स्टॉप लॉस को एक बार paste, two forty two, two forty one, two forty one point two zero stop loss entry. Overall अगर हमको आज का अपना ये जो टारगेट मिल गया तो रेशियो जो बैठेगा अपना one is to four point three के आसपास का बैठेगा। एक्सपेक्टेड नहीं है क्योंकि मार्केट लग जाता है, वो एक तरह से देखने से लग जाता है कि क्या हो सकता है और क्या कर रही है मार्केट। अगर हम सही हैं तो मे भी चांस है पूरे दिन हम सिर्फ साइड वे ही बैठे रहें, या फिर अगर किस्मत अच्छी रही तो एक अच्छा मूव हमको मिल सकता है। किस्मत के भरोसे फिलहाल हम नहीं हैं। अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग हमको ऐसा लग रहा है कि मार्केट साइड वे मूव हमको दिखा सकती है। कोई बात नहीं, एक बार हमने एंट्री ले ली है तो हम वेट करेंगे, देखेंगे प्रॉफिट होता है, लॉस होता है, जो भी होगा इन्फॉर्म करते हैं आपको। ट्रेडर्स, जिस तरह से हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि प्राइस में बहुत ज़्यादा चांस है कि आज पूरे दिन हमें एक साइडवे मूव देखने को मिले, सो रिजल्ट्स आपके सामने। हिंदुस्तान पेट्रोलियम, हिंद पेट्रो पूरी तरह से साइडवे है, कोई भी बड़ा मूव या कोई भी सेटिस्फाइंग मूव हमको नहीं मिला, नहीं मिला। मार्केट ने मॉर्निंग में इतना बड़ा जो गैप डाउन किया और गैप डाउन कर देने के बाद में हुआ ये कि हमने अपने ग्रुप में नहीं तो कोई चार्ट शेयर किए, नहीं कोई स्टॉक वगैरह कुछ शेयर नहीं किया, बिकॉज अंदर से ये नहीं लगा था कि मार्केट में कोई अच्छा सा मूव होगा, या फिर जितने स्टॉक्स भी थे हमारे बिल्कुल भी किसी के अंदर, हाँ लेवल्स पर स्टॉक्स थे बट कॉन्फिडेंस नहीं था कि हम कोई भी स्टॉक सजेस्ट करें आपको ट्रेड करने के लिए। सो, इसलिए आज अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने कोई भी स्टॉक शेयर नहीं किया है। हाँ, कल देखेंगे मार्केट अगर अच्छी रहती है तो कल हम ज़रूर वहाँ पर स्टॉक्स वगैरह अपने शेयर करेंगे। सो, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। हालांकि देखिए अभी मूव दिख रहा है लेकिन ये कोई मूव नहीं है, ये साइडवे मूव ही है और ये यहीं घूमता रहेगा, आसपास ही घूमता रहेगा। प्रॉफिट्स कितने चल रहे हैं अभी? फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अराउंड हम लोग प्रॉफिट, अ, चल रहा है हमारे इस वक्त का, four thousand nine hundred and fifty, five thousand हो गया। एक चीज़ ये आती है कि कोई भी स्टॉक जब हम लोग देख रहे होते हैं और किसी भी एक स्टॉक को एनालाइज कर रहे होते हैं या फिर ट्रेड, अ, एग्जीक्यूट करने के लिए हम किसी स्टॉक को देख रहे होते हैं, तो कौन-कौन से लेवल से हमें उन स्टॉक्स को देखना चाहिए, या कैसे किसी भी स्टॉक के अंदर जब हम एंट्री कर रहे होते हैं तो उससे पहले हमें उस स्टॉक को कैसे एनालाइज करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको मालूम होना चाहिए आपको किस स्टॉक से लेवल को ट्रेड करना है, किस लेवल से अपने स्टॉक को ट्रेड करना है। आपको उसके अंदर बाइंग साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, आपको सेलिंग साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर फिक्स्ड होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने चार्ट ओपन किया, कोई भी चार्ट, जस्ट इमेजिन कि मेरे पास लीजिए ये कौन सा है चार्ट, हिंदुस्तान हिंडाल्को आया, चलिए अब हिंडाल्को आया, ओके, ये प्राइस यहाँ पर है, यहाँ पर रेड कैंडल बन रही है, चलो ठीक है रेड कैंडल है, इसको शॉर्ट कर देते हैं। या फिर एक ग्रीन कैंडल बन रही है, ग्रीन कैंडल बन रही है, इसके ऊपर प्राइस निकला, चलो बाई कर लेते हैं। ऐसे नहीं, अगर हमें इसको देखना होगा, जैसे हिंडाल्को का मूव देखिए काफ़ी अच्छा मूव आया है। हिंडाल्को हमारी वॉच लिस्ट में नहीं था, आज के ट्रेड की वॉच लिस्ट में नहीं था। हाँ, हम इसको डेली देखते हैं और अभी हमको हमारे लेवल पर मिला नहीं, तो इस वजह से हमने इसको ट्रेड नहीं किया था, हमारे लेवल पर ये है नहीं, <laughs> देखिए रैंडमली ये स्टॉक आया फिलहाल। अब जैसे हिंडाल्को को हमें ट्रेड करना है तो हम सबसे पहले इसको देखेंगे कि हमारे इंपॉर्टेंट लेवल कौन-कौन से होंगे इसके अंदर। अब ऐसा तो नहीं है कि किसी भी लेवल से हम इसको ट्रेड कर देंगे, है ना, कि कोई भी पॉइंट हमको समझ में आया हमने उसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। अब एक कोई भी एक पॉइंट है, जैसे कि मान लीजिए मेरा एक इंपॉर्टेंट लेवल ये वाला है या फिर मेरा एक इंपॉर्टेंट लेवल ये वाला है। अब जब प्राइस हमारा हमको इस वाले पॉइंट पर मिलता है ना, ये इस वाले लेवल पर मिलेगा, हम तभी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इसके अलावा वो स्टॉक कहीं चले कहीं जाए कुछ भी हो, मतलब नहीं है हमको। इसके बाद में जब हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा हमारे प्री डिफाइंड लेवल पर आ गया, अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है। रीडिंग के लिए अब हमें देखना होगा, मेरे पास एक कोई प्री डिफाइंड लेवल है, जैसे कि अभी मैंने मार्क किया था, चलिए जैसे हम ये मार्क कर लेते हैं, ठीक है, ये मेरा पॉइंट है। अब यहाँ से हमें ये देखना होगा कि हम प्राइस को स्ट्रांगली देख रहे हैं या वीक, वीक देख रहे हैं। इसको प्राइस हमारा स्ट्रांग है या वीक है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि वो स्टॉक हमारा किस लेवल पर इस वक्त है, समझ पा रहे हैं इसको। जैसे हम अगर स्टॉक को ट्रेड करना चाह रहे हैं तो उस डिसीजन पर हम कैसे पहुंचेंगे। अब जैसे यहाँ पर मान लीजिए कि ये मेरा एक कोई स्विंग बन रहा है, है ना, यहाँ से प्राइस जब मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स को और इनको दोनों को मिलाइए। अब अगर हिंडाल्को है तो हम इसको कैसे रीड करेंगे, ये ग्रीन वाली कैंडल है अपनी, ठीक है। प्राइस देखिए हमारा कम volume के साथ में नीचे गिरा है और हैवी volume ये लेकर के आया और इसने प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक कर दिया। मतलब अब ये स्ट्रांग लग रहा है ना कि volume कम हो रही है और प्राइस हमारा नीचे गिरा और हैवी volume के साथ आकर के प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, यानी कि ये जो ग्रीन वाली कैंडल का मेरा लो पॉइंट है ये एक इंपॉर्टेंट जगह बन जाती है ना, क्योंकि यहीं से प्राइस के अंदर एक रिजेक्शन आया और यहाँ से प्राइस फिर मेरा अप साइड की तरफ चला गया। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स क्या हुई हैं, बढ़ी हैं और प्राइस ने एक रेजिस्टेंस को टच किया और यहीं से प्राइस हमारा फिर सीधे नीचे की तरफ गिर गया। मतलब कि दो जोन बन गए हमारे। कौन कौन से वो दो जोन हैं, एक तो ये वाली ग्रीन कैंडल हमारी ट्वेंटी थर्ड की और एक ट्वेंटी सिक्स की, इन्होंने हाई लगा दिया। ओके, अब इसके आगे क्या हो रहा है, अगर प्राइस को स्ट्रांग होना है तो क्या करना होगा, प्राइस हमारे इस स्विंग को ब्रेक करके या तो ऊपर निकल जाए या फिर इस वाले सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे चला जाए, अगर इसको नीचे गिरना है तो, है ना। अब लाइक के प्राइस हमारा अगेन अप साइड की तरफ मोमेंटम दिखा देने के बाद में फिर से ये नीचे गिर रहा है। यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स कम हुई थी और यहाँ भी वॉल्यूम्स कम हो गई हैं और फिर से प्राइस ने क्या किया, एक हैवी volume के साथ ब्रेकआउट दिखाया और प्राइस अप साइड की तरफ निकल गया। और आज ये कहाँ गया है, फिर से रेजिस्टेंस लेवल पर पहुंच गया।
इनका कोरिलेशन होता है देखिए आपस में। जब आप प्राइस को रीड करोगे धीरे धीरे करके, जब इसके अंदर प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आएगा कि प्राइजेस में किस तरह से हम कोरिलेट कर सकते हैं, एक दूसरे से कैंडल किस तरह से कोरिलेट हो रही हैं, हम वॉल्यूम्स को कैसे कोरिलेट करते हैं। यहाँ पर भी देखिए वही स्ट्रक्चर बनाना, volume कम प्राइस नीचे, ब्रेकआउट प्राइस ऊपर, volume कम प्राइस नीचे, ब्रेकआउट अगेन प्राइस हमारा ऊपर। समझ पा रहे हैं ना? क्या ज़रूरी है कि प्राइस जिस लेवल से अब की बार पिछली बार ऊपर गया था इस बार भी इसी लेवल से चला जाए? तो कहीं ना कहीं इस लेवल की अपनी इंपॉर्टेंस बनती है। अब क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि प्राइस अगेन जब मेरा इस वाले लेवल पर आए, वापस जब इस वाले लेवल पर आता है तब हम इसको ट्रेड करें? ये एक ओवरव्यू हम दे रहे हैं। अदरवाइज अगर हम हिंडाल्को को देखेंगे तो बीच के भी इसके कुछ पॉइंट्स निकल रहे हैं, ये वाले एरियाज। ये ग्रीन कैंडल का हाई है, इसके बाद में ये वाली ये ग्रीन कैंडल का है, ये दोनों ही मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ये इन बिटवीन रेंजेस हो गए। लेकिन अगर हम मोटा मोटा मान करके चलें कि लेवल्स को आइडेंटिफाई करने के बाद में जब हम उसके अंदर रीडिंग करते हैं तो देखिए इस तरह से हमारे पास लेवल्स निकलते हैं। अब आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है यहाँ से करो, यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करो, बस मन में आया कर दिया, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अब ये डे टाइम फ्रेम्स के अपने लेवल हैं, हमें कोई भी ट्रेड जब एग्जीक्यूट करना है ना तो इस तरह से अपनी रीडिंग कर लेनी है और अपने लेवल्स निकाल लेने हैं। अब इसके बाद में जब आप फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आओगे तो यहाँ पर देख लो, चुपचाप देख लो कि अगर हमें बाइंग करनी है तो हम किस तरह से करेंगे या फिर सेलिंग करनी है तो किस तरह से करेंगे। लास्ट सेशन में भी हमने बताया कि प्राइस अगर अपने रेजिस्टेंस लेवल पर है और अगर आपका उसके अंदर शॉर्ट सेलिंग का व्यू है तो देख लो सबसे सिंपल आपको मदर कैंडल दिख जाएगी, हर जगह दिखेगी। अगर इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ हो और आप मार दो शॉर्ट, आप शॉर्ट मार दो। अब देखिएगा हिंडाल्को है, अगर जब तक प्राइस हमारा इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे है, जब तक प्राइस हमारे इस ग्रीन कैंडल के नीचे, इसके अंदर बुलिश मूव आप देखोगे नहीं। इसको बुलिश होने के लिए इस कैंडल का हाई ब्रेक करना ही पड़ेगा और जब तक प्राइस हमारा इसके नीचे ट्रेवल कर रहा है इसके अंदर एक बेयरिश मूव ही देखने को मिलेगा आपको। समझ पा रहे हैं? मतलब डे टाइम फ्रेम के लेवल हमने मार्क कर लिया और जब हम वहां पर पहुंचे तो हम देख रहे हैं कि हमें इसके अंदर करना क्या है। तो कोई भी जो आपकी पर्सनल फेवरेट आपका जो price action हो या आपका कुछ कैंडलस्टिक्स हो, वहां से आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। स्टॉक सिलेक्शन भी हमें कैसे करने हैं ये भी मालूम होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन मेन पॉइंट्स क्या होते हैं कि कोई भी अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम उसकी रीडिंग किस तरह से कर रहे हैं। अभी जैसा हमने बताया कि कहीं से भी प्राइस के अंदर हमने देखा ग्रीन कैंडल बन रही, बाई कर लो, ऐसा नहीं होगा। जब प्राइस के अंदर वो जो प्राइस है वो इंक्रीज हो रहा है, स्टॉक का प्राइस इंक्रीज हो रहा है, बाई कर लो, ऐसा नहीं है। हमारे पास हमारे लेवल है, उसके बाद में हमारी रीडिंग भी इसके अंदर है, है ना। रीडिंग करते चले जा रहे हैं और रीडिंग के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं इसके अंदर हमें करना क्या है, प्राइस ने आज किस तरह का मूवमेंट दिखाया है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपना काम करते हैं। I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। ये हेल्प आपको कैसे कर सकती है कि जब भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो तो बस ऐसे ही आंख बंद करके नहीं कर देना है। बाकी एनालिसिस तो आप और भी ज़्यादा आकर के इसके अंदर डीप एनालिसिस करोगे उतने ही आपके जो प्रॉफिट्स के चांसेस होते हैं ना वो बढ़ते हैं, प्रॉफिट के चांसेस तभी बढ़ेंगे।
तो कल से जब आप स्टॉक को रीड करना या उसको ट्रेड करने की कोशिश करना तो उससे पहले उसकी डे टाइम फ्रेम की रीडिंग देख लेना, डे टाइम फ्रेम को चेक कर लेना एक बार, जो आपकी प्री डिफाइंड लेवल हो वहीं से ट्रेड एग्जीक्यूट करना। इसके अलावा प्राइस अगर आपका कहीं पर भी मूव अप या मूव डाउन कर रहा है वहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट मत करना, अपने लेवल पर प्राइस को आ जाने दो, क्या लगता है आपको उसके अंदर मार्केट को देख करके वैसे आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ओके, तो ये तो एक ओवरव्यू हो गया। दूसरा, ओके, तो ये तो एक ओवरव्यू हो गया। दूसरा हिंदुस्तान पेट्रोलियम की बात रही, जैसे प्रॉपर यहाँ पर अपने कंफर्मेशंस मिले एंट्री के, कैसे कि प्राइस हमारा लगातार जब ये नीचे की दिशा में गिर रहा था, यहाँ से जैसे ही प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया ना, हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। और जो मेरा स्विंग, क्योंकि स्टॉप लॉस लगाने की जगह तो यही है ना, हम अपने स्विंग पर ही अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो जितना भी मेरा सेफ जहाँ पर हमारा एसएल हो सकता है वहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया। और प्रॉफिट्स तो हमने आपको बता ही दिए थे 246.05, हालांकि चांसेस कम थे जाने के, लेकिन फिर भी हमने 246.05 पर अपने प्रॉफिट्स बुकिंग के ऑर्डर जो भी थे लाइन्स वगैरह लगाए, बट प्राइस वहाँ पर हमारा पहुँचा नहीं। ओके, तो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है कितना, 3000 के अराउंड चल रहा है। सो अब प्रॉफिट्स को अपने स्क्वायर ऑफ करने का टाइम आ चुका है। जो हमारा अपना ऑर्डर बुक में गए 241.20 इसको स्टॉप लॉस ऑर्डर करते हैं कैंसिल। पोजीशन बुक में आते हैं, 3000 का प्रॉफिट चला। इस वक्त का जो प्राइस है हमारा 243.15, कोई बड़ा मूव नहीं मिला, जाने देंगे। मार्केट देखिए चलता रहता है ऐसा, स्टॉप लॉस हिट होगा, प्रॉफिट भी मिलेगा आपको, साइडवे मार्केट भी होगी, हर तरह की रेंज बाउंड मार्केट आपको मिलेगी। डिसीजन क्या लेते हो आप, किस तरह से प्राइस को ट्रेड करते हो और क्या आपकी एनालिसिस होती है, डिपेंड इसी के ऊपर सब कुछ करता है। अदरवाइज पैसे कमाने के और भी बहुत सिंपल सिंपल से रास्ते जो कि मार्केट के अंदर आप देखते हो, लोग चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये लेकर के आते हैं इसी उम्मीद में कि आज ही के आज मेरा ये डबल हो जाएगा, फलाने ऑप्शन को बाय कर लो, उसको बाय कर लो। रियल प्रोसेस से जब किसी को निकालने की आप कोशिश करो ना, तो इस काम में आप बहुत बार नाकाम होते हो, क्योंकि ये किसी को पसंद ही नहीं है। उसको चाहिए ये मार्केट है, यहाँ तो हमें तुरंत के तुरंत पैसा चाहिए। तो जो यहाँ तुरंत कमाने आते हैं वो कमाते भी हैं, लेकिन जितनी अच्छी तरह से कमाते हैं ना उतनी ही अच्छी तरह से साफ भी कर देते हैं खुद को। प्रोसेस में आना है, सीखना पड़ेगा। सीखोगे नहीं तो ऐसे ही आप भटकते रहोगे। जिस तरह से आप पिछले लॉसेज आप कर रहे हो, जैसे आप लॉसेज पहले कर रहे हो वैसे ही आगे भी करते रहोगे, सेम गलतियां भी आप बार बार रिपीट करते रहोगे। कोशिश करो जितना हो सके मार्केट से सीखने की कोशिश करो। ओके, चलिए थोड़ा ही प्रॉफिट सही, लेकिन एक चीज़ का सेटिस्फेक्शन ये रहता है कि जहाँ पर आपने स्टॉप लॉस लगाया, कम से कम हमारा वो स्टॉप लॉस तो सेफ है ना, स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ, और प्रॉफिट आज नहीं तो हमको कल मिल जाएगा। तो इस तरह से आप देखिए, अभी मैं एक कोट ही पढ़ा है तो इसमें 95% लोग क्या बोल रहे हैं कि 95% लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि आज मैंने मार्केट से पैसा कमाया, और 5% लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि आज मैंने अपने सारे रूल्स को फॉलो किया। समझ पा रहे हैं ना, ये 95% लोग जो फेल हो रहे हैं, 5% लोग जो पास हो रहे हैं मार्केट के अंदर, क्या रीज़न है इसके पीछे का? प्रॉफिट्स कम होते ही चले जा रहे हैं, प्राइस ठहर नहीं रहा एक जगह पर। हमको तो लग रहा है कि ऑर्डर लगाने का जो टाइम है वो भी अब ओवर ही हो चुका है।
Two four one point eight zero, चलिए निकाल देते हैं यहाँ से। Square of N S C two four two four two point eight zero square of, लीजिए निकल गया। इक्कीस सौ रुपये का प्रॉफिट है। And order book stop loss order हमारा कैंसिल है, two four two point eight zero round figure में बिल्कुल, कुछ दिनों से बिल्कुल राउंड फिगर में कुछ पैसा वैसा का हिसाब किताब आ ही नहीं रहा। <laughs> दो हज़ार एक सौ और अट्ठारह हज़ार, बारह हज़ार ऐसे ही प्रॉफिट और ऐसा ही जो लॉस हो रहा है वो भी ऐसा ही हो रहा है। वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अब हम लोग मिलेंगे कल के अपने trading सेशन में। Thanks, good bye, and we will meet.